वेलकम तू सारीका कीचन रेसिपी आज मैं आलू से बहुत ही टेस्टी नास्ता की रेसिपी लेकर आई हूँ इस नास्ता को मैं आलू से बनाऊंगी और इसे बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए उबले तो मैं ले ली हूँ चार उबले हुए आलू और आलू को मैं कदुकस कर ले रही हूँ तो आलू को कदुकस कर लेंगे जिससे आलू में गुठली ना हो कदुकस करने से आलू का सारा गुठली खत्म हो जाता है ऐसे आलू को मैस करेंगे तो आलू में गुठली रह जाता है इस कि कि सारे की अलू को प्रेंब कर में करदों PicinEx के अलू कोब अब कर लेना है थो हमें ले लेना है अकड़ाई और कड़ाई में 300 गराम पानी डाल देंगे इसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे तेल डालने से ये नास्ता बहुत ही सोफ्ट बनेगा और बहुत ही अच्छा बनेगा इसलिए तेल जरूर डाले याद से डाले और थोड़ा सा हल्दी पॉर्डर थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स यानि की कुटी हुई लाल मिर्श नमक दालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है इसलिए जरूर डाले अब इसे उबाल आने देंगे तो पानी को अच्छी तरह से उबल जाने दें पानी में कुबाल आ जाने पर इसमें सुजी डाल देना है तो मैं ले ली हूँ एक बाउल सुजी यानि की 100 ग्राम सुजी होगा तो एक बाउल सुजी में इससे नापकर तीन बाउल पाने डाल सकते हैं इस तरह से नापकर डालेंगे तो पानी का मैजर्मेंट सही होगा तो एक बाउल सूजी और तीन बाउल पानी डालना है इसी तरह से पानी डालना है सूजी को हमें अच्छी तरह से कुख कर लेना है इस नास्ता को आप महमान को स्थाक्स के रूप में सर्व कर सकते हैं और यह नास्ता बहुत जल्दी बनकर तयार हो जाएगा सुजी का पानी अच्छी तरह से सूख गया है तो हमें गय से हां पर बंद कर देना है और इसे ठंडा होने देंगे इसे लगवक 50% ठंडा कर लेंगे अब यह 50% हो गया है तो इसे आलू में डाल देंगे जो आलू को कदुकस करके रखे थे उसमें डाल दिये इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है तो सुजी और आलू को अच्छी तरह से मिक्स करें सुची अलू को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इसे मैं चम्मज से मिक्स कर ले रही हूं लेकिन चम्मज से मिक्स करने में थोड़ा दिक्कत आ रहा था तो इसे मैं हाथ से अब मिक्स कर लूँगी जिससे एकदम अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो हाथ से यह बहुत अच् तेल डाल कर तेल को हमें अच्छी तरह से ग्रीस करना है तो तेल को प्लेट में अच्छी तरह से फैला ले तो एक ब्रस की सहायता से मैं इसे अच्छी तरह से फैला ले रही हूँ अब इसमें सुझी और अलू वाला वेटर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से फैला इसे मूटा ही रखना है तो इसे हलका ही फैलाना है तो इस तरह से हाथ की सहायता से इसे फैला लेना है यह बहुत ही टेश्टी नास्ता बनकर तयार होता है अब बनाने में एक दमीजी है और खाने में बहुत ही टेश्टी बहुत ही टेश्टी बनेगा इस तरह से जरूर एक बनाकर देखिए बहुत ही पसंद आएगा डिसे अच्छी तरफ से फैला कर इसे अच्छी तरफ से से देना है सबसे पहले शायर बाट को कट करकर हटा देना है कि दोनों तरफ से हटा देंगे कट करकर अब पतला पतला तरह से कट कर लेना है बहुत जादा मोटा भी नहीं और बहुत जादा पतला भी नहीं तो में आपको यह दिखा दे रही हूं तो देखिए कितना मोटा ये रहेगा तो ये अच्छा थिक रहेगा पतला नहीं रहेगा इस तरह से इसे रखना है अब चलिए इसे सेलो फ्राइ करते हैं तो इसे हमें सेलो फ्राइ करना है डीप फ्राइ नहीं करना है आप इसे डीप फ्राइ भी कर सकते हैं तो इसे आप तंसे फिंटर चंब तेल ले लिए टींघ प्राइपन फिर में में कःति ट्रां वी है अवी पर एक एक नम्हें कहना स्कुनि round कि देख देंबया के आप जैने कि आज पार से खोड़ेस ने देरे पर दीस तरह से क्लेड़ है सर फाय करता पांधयर है अब इसके ऊपर थोड़ा सा तिल डालेंगे तिल पहले नहीं डालेंगे नहीं तो तिल जल जाएगा जला हुआ तिल स्वाधिश्ट नहीं लगता है इसलिए तिल को बाद में डालना है अब इसे हमें पलट लेना a day बसे साभद्धानी पुरुबक Tucson कि पलटने में टूट सकता है बहुत सौर्ट है इसलिए साभदानी पुरुबक पलटें सम्संस्था को पलटने में थोड़ा तक प्रेसानी होता है लेकिन आराम से पलटेंगे तो अच्छी तरह से पलटा जाएगा असनास्ता को बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और इसे आप मेहमान को असनेक्स के रूप में सर्व कर सकते हैं यह बहुत ही टेश्टी बनता है जितना देखने में सिंपल है खाने में उतना ही ज़्यादा टेश्टी है तो इस तरफ से एक पार बना कर जरूर देखे आपको बहुत ही पसंद आएगा तो इसे अलटते पलटते हुए हमें चारो तरफ से इसे कुक करना है दो तरफ से नहीं ध्यान रहे इसे चारो तरफ से कुक करना है इसलिए इसे चारो तरफ से पलट पलट कर अच्छी तरह से ग तो यह देखिए लगबक फ्राइ हो गया है बहुत कम तेल में नास्ता बनकर तयार हो जाता है बहुत ही टेश्टी बनता है एक बार इस तरह से ट्राय जरूर करें और हमें जरूर बताएं कैसा लगा यह नास्ता अब यह नास्ता बनकर तयार है तो देखिए कितना सुन्दर और टेश्टी बना है मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ आपको यह रेस्पी कैसी लगी कॉमेंट करके बताएं अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें